हाँ दोस्तों, Rajwant Singh Mohali property Gurukul channel में स्वागत। और आज फिर एक केस स्टडी जो एक property को बिकने को आती है और उसके पास जो रजिस्ट्री थी, सेल डीड थी, वो 1260 स्क्वायर यार्ड की है। 1260 स्क्वायर यार्ड का उनके पास लीगली टाइटल है, ownership का टाइटल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब इसको अक्स सजरा से मिलाया गया, जिसको पंजाब और हरियाणा में लट्ठा भी बोलते हैं, लट क्योंकि लट्ठे के कपड़े के ऊपर ये बना होता है, गांव का जो साइट प्लान है जिसके ऊपर खसरा नंबर वगैरह, सर्वे नंबर वगैरह होता है, तो उसको साथ ही अब मिलाया गया तो इसमें फर्क आया, आ गया, फर्क आ गया। फर्क क्या आया और कैसे निकला, तो वो इसके लिए आप ये वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि आपको इस वीडियो का पूरा मैसेज समझ आ जाए और आपके साथ कोई फ्रॉड ना हो जाए, कोई ठगी ना हो जाए, सामने वाला बंदा चीट ना कर जाए, क्या अपनी नॉलेज की वजह से आपका कोई नुकसान ना हो जाए, आपकी कम नॉलेज की वजह से आपका कोई नुकसान ना हो जाए। क्योंकि कानून ये कहता है, मुश्तरी होशियार बास, खरीदार खबरदार, बिवेयर द बायर, बायर खुद ही जिम्मेवार है इस चीज़ का जी। तो ये 1260 गज की रजिस्ट्री इनके पास थी, दो भाइयों की है, और ये अठहत्तर बटा बारह में से रजिस्ट्री हुई थी 1230 गज की, और इसमें से हुई थी 30 गज की। ये 1230 और 1260 गज, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब वो ये बंदे ये कह रहे हैं कब्जा यहाँ पर है उनका, कहते जी हमारा जो ये है, ये इसका तकरीबन छप्पन छप्पन फुट का कब्जा है। तो कहते हैं जी हमारा पास ये छप्पन फुट का इसका कब्जा लगा, मतलब इसके ऊपर कब्जा है हमारा इस जमीन के ऊपर, और ये पीछे तक यहाँ जा रही है। तो जब इसको अलग तरीके से निकाला गया, अठहत्तर बटा बारह में उनका 1230 गज निकाला गया, तो उसका छप्पन बाई एक सौ अट्ठावन ठीक बन गया, तो तकरीबन 1230 गज आ गया। लेकिन 30 गज छप्पन छप्पन बटा इक्कीस में से मिलना था, जो खसरा नंबर है छप्पन बटा इक्कीस, इसमें से उनको 30 गज मिलना था। तो 30 गज में जब ये नंबर है ये 70 फीट तक जा रहा है पीछे तक, तो हमें 30 गज लेना है। 30 गज का मतलब हो गया, यदि हम 30 को 9 से मल्टीप्लाई करें 270 स्क्वायर फुट होता है। 270 आप जब हम जब हमारे पास किसी की एक लेंथ आ जाती है, विड्थ आ जाती है, तो उसका फार्मूला क्या है, एरिया डिवाइडेड बाई, मतलब एरिया जो है, एरिया को हम जो हमारी लेंथ है, लेंथ को डिवाइड कर दे तो हमारे पास विड्थ आ जाती है। तो अब ये हम, मैंने जब जिसका निकाला हमने, तो 270 फीट एरिया निकलना था, इसमें से 70 फुट की एक बाही निकल गई, एक मतलब उसकी लेंथ चलेगी, तो विड्थ कितनी निकलेगी? तो मैंने कहा भाई यदि 280 फुट हो तो, तो 4 फीट निकलनी थी। 4 फुट निकलने की बजाय वो आदमी कह रहे हैं जी हमारे पास छप्पन फीट का है। ये मैंने लिखा है, काला अंब हिमाचल प्रदेश में है और सढौरा हरियाणा में है, ये यहाँ के बीच में एक कस्बा पड़ता है, तो वहाँ की रसूलपुर, वहाँ की ये property.
तो हमने वहाँ का देखना है कि भाई ये तो ठीक है, वो कागज़ लेके बैठे हैं, कब्जा लेके बैठे हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब हमने कब्जा दे के देखा कि इस तरीके से इसमें कर सकते हैं, इस तरीके से बांटा जा सकता है, ये कई कई बंदों के नाम पे है। यदि हम इस तरीके से बांटे तो इसका चार फीट आएगा, यदि हम इस तरीके से ये बटा हो तो ये समझो फिर इसको फ्रंट लगेगा ही नहीं, इसको फ्रंट लगेगा। इसको फ्रंट लगाने के लिए हम ये ये जो ज़मीन है इस तरीके से बटी हुई है, इस तरीके से। तो इस तरीके से बंटने के मतलब 270 फीट है और पीछे जो इसकी लेंथ है वो 70 फीट है। 270 फीट को यदि हम 70 से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लें तो ये चार फीट से भी कम जो इसकी है विड्थ आएगी। इसका मतलब ये हो गया कि ये property जिसको वो कमर्शियल कह के बेच रही हैं, बहुत ज़्यादा रेट पे बेच रहे हैं, उसका जो फ्रंट है सिर्फ चार फीट का फ्रंट है। तो हमने इस बात का ध्यान रखना दोस्तों, जब तक हम इन बातों से अच्छे तरीके से इन बातों के बीच में से नहीं निकल जाएंगे, एरिया कैलकुलेट करना हमें नहीं आएगा, हमें कागज पत्तर देखने नहीं आएंगे, तो हर मोड़ पर आपके साथ धोखा होने के चांसेस हैं। मैं ये नहीं कहता कि सामने वाला बंदा आपके साथ धोखा कर रहा है, हो सकता है उसको भी ना पता हो, उसका कब्जा कितनी देर का कब्जा है, वो कहता है जी मेरे को नहीं पता। मैं हमने कहा भी इस, इस तरीके से लाओ, फिर वो कहते हैं जी हम आपको तहसील में तसल्ली करा देते हैं, पटवारी के पास तसल्ली, कोई भी कहीं तसल्ली नहीं हो पाएगी, क्योंकि ये यदि हम इसको सत्तर फीट की लंबाई है तो सत्तर फीट का मतलब है इसको यदि हमें दो सौ सत्तर फीट इसमें से लेना है तो हमें चार फीट से भी कम की जो चौड़ाई है इसकी मिलेगी, मतलब चार फुट से ज़्यादा की एक्सेस नहीं मिलेगी, चार फुट से ज़्यादा का कब्जा इसके ऊपर लीगली नहीं मिल सकता, भले चाहे सारा ही कब्जा आपके पास। हमने इन बातों से बचना भाई, जो भी काम करना है बहुत ही उसको संजीदगी के साथ करना है, ताकि आपके साथ ऐसा गड़बड़ ना हो जाए कोई यार, क्योंकि बहुत मुश्किल से पैसा कमाया जाता है और गंवाने के लिए तो कोई पता ही नहीं लगता। कहते हैं ना भी बुरा टाइम अच्छा टाइम लाने के लिए तो बंदे की सारी ज़िंदगी निकल जाती है और बुरा टाइम आने में पता ही नहीं लगता कब आ गया। किसी दिन बंदे का एक्सीडेंट हो जाए, चला जाता है बंदा दुनिया से, तो परिवार के लिए बुरा टाइम एक मिनट में आ जाता है। तो ये इसको मैं फाइनेंशियल एक्सीडेंट बोलता हूँ। यदि ये फाइनेंशियल एक्सीडेंट हो गया तो बंदा चाहे जीत वो मतलब कुछ ना हो बंदे को, लेकिन बंदे की पीस ऑफ माइंड है जो वो बहुत बुरी तरह से डिस्टर्ब हो जाएगा और पैसा भी डूबने का मतलब पैसा डूबने का भी बहुत बड़ा रिस्क रहता है, चांस रहते हैं। सो हमने इन बातों का, छोटी-छोटी बातों अपने लिए, हम किसी के लिए नहीं, अपने लिए इन बातों का ध्यान रखना है ताकि हमारे साथ गड़बड़ हो के हमारे फाइनेंशियली लॉस ना हो जाए, सोशल लॉस ना हो जाए, हमारे साथ कोई और गड़बड़ ना हो जाए, पीस ऑफ माइंड ना हमारा ख़राब हो जाए। ऐसा property लेने के बाद फिर यदि ले ली, जिस दिन पता लग गया कोई दूसरे बंदे ने कब्जा छुड़ा लिया, तो आप पुलिस में, कोर्ट कचहरियों में पैसा लगाने के मतलब आपके लिए जगह बन जाती है, तो आप वहाँ पर जाके उलझे रहते हो। फिर जब एक बार कोर्ट केस शुरू हो जाता है तो आप आ, आदमी का दिमाग उस काम की तरफ जाता ही नहीं है। तो हमने अपने दिमाग को फ्री रखना है। दिमाग को फ्री रखने के लिए हमें इन बातों की नॉलेज लेनी पड़ेगी। Little knowledge is always dangerous thing. ये कहा जाता है नीम हकीम खतरा जान। जो property का काम कर रहे हैं भाई, आपके रिश्तेदार हों या कोई हो, उस बंदे से ही बात करें जिस बंदे को थोरो नॉलेज हो। रिश्तेदारी में जाके कोई रिश्तेदार आपका काम कर रहा है, उसके इंप्रेशन में जाके उससे property नहीं लेनी, क्योंकि हमें जानकार property मैटर्स का जानकार चाहिए, आपका जानकार नहीं चाहिए। यदि हमें कोई हमारा कोई दोस्त, हमारा कोई रिश्तेदार वकील हो और उसके उसके पास प्रॉपर सही तरीके की वकालत ना हो तो हम उसको नहीं करते। और ये कोई डॉक्टर ऐसा ही हो जिसके पास हमारी तसल्ली ना हो तो हम उससे अपना इलाज नहीं करवाते। तो इसीलिए जब propertyagent भी आपने सेलेक्ट करना है तो अपना जानकार नहीं करना, सब्जेक्ट का जानकार करना है। जैसे हम डॉक्टर के पास जाते हैं कि वो हार्ट स्पेशलिस्ट है जी, वो फलानी चीज़ का एक्सपर्ट है जी, वो गले का एक्सपर्ट है, वो लंग्स का एक्सपर्ट है। तो इस बातों का ध्यान रखना है। हमने उस डॉक्टर के पास जाना है, उस propertyagent के पास जाना है जो इन कागजों में, कागजों को पढ़ने में, कागजों में नुक्स निकालने की मुहारत रखता हो। Thank you very much. बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ आपके सामने होऊंगा, तब तक आप चैनल के साथ बने रहें।